हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम YES BANK को कवर करने वाले हैं। YES BANK में गिरावट क्यों हो रही है और कहां तक हो सकती है और क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। मतलब कुछ वजन आपका बढ़ेगा और कुछ वजन आपका हल्का होगा, मतलब आपके ऊपर कुछ प्रेशर हल्का हो जाएगा और कुछ प्रेशर जो है वो डबल डबल से बढ़ेगा। क्यों, कैसे, सब चीज़ें यहाँ पर आपको पता आप चलेगी। YES BANK की जो ओरिजिनल कंडीशन है अब यहाँ से पता आपको चलेगी, ठीक है। जिन्होंने इन्वेस्टमेंट ऊपर लेवल से करके रखा है उनको भी, और नीचे जिसने खरीद कर रखा है उसको भी। तो सबसे पहले बाजार को देखते हैं, फिर डिटेल में आप लोगों को समझाने वाला हूँ। एक परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिल रही है। बाजार में आज अठारह हज़ार दो सौ तिरतालीस पर ट्रेड करा है। अब बाजार में दोस्तों प्रेशर तो आया है और जापान की तरफ से ये प्रेशर अब आते हुए देखने को मिल रहा है। बाजार अगर अठारह हज़ार का लेवल तोड़ देता है तो काफ़ी मुश्किल में बाजार हमें देखने को फिर मिल सकता है। अब कल जिस प्रकार से बाजार ने दौड़ लगाई थी ना, वो एक काफ़ी बढ़िया हमें मूवमेंट देखने को मिला था, लेकिन वो सस्टेन नहीं कर पाया। खैर आगे जो भी अपडेट आएगा बाजार के रिलेटेड हम जरूर आप लोगों को कवर करेंगे। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो सबसे पहले YES BANK का आज का परफॉर्मेंस देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं YES BANK में आज भी गिरावट हमें देखने को मिल रही है तीन परसेंट की। और ये गिरावट दोस्तों कोई बड़ी बात नहीं है कि YES BANK में हो रही है, ठीक है। उसके पीछे कोई ऐसा मेन कारण नहीं है कि ये गिरावट क्यों हो रही है, ठीक है। और ये जो भागा था ना लगभग तीस चालीस परसेंट ये आठ दस दिन में जितने भी दिन में, ये कोई बड़ा रीज़न नहीं था दोस्तों कि स्टॉक इतना भाग जाए। इसमें तो दम ही नहीं है कि इतना भाग जाए, ठीक है। अब आपकी हिम्मत है, आप पाँच किलोमीटर तक भाग सकते हो, ठीक है। अगर आपको एक किलोमीटर और यहाँ से ज़बरदस्ती दौड़ा जाए तो यहाँ पर आपकी जो तबीयत है या आपकी जो हेल्थ है उस पर इशू ज़रूर बन सकता है। तो यही कंडीशन है, दो तीन पॉइंट चार पॉइंट चार चार पाँच परसेंट भागने की इसकी हिम्मत है खुद से। अगर इसको ज़बरदस्ती भगा दिया जाएगा तो इसकी हेल्थ पे तो इशू आएगा ही, और वो आते देखने को मिल रहा है। बीस रुपये अस्सी पैसे पर ट्रेड कर रहा है। प्रीवियस क्लोज था इक्कीस रुपये चालीस पैसे, ओपन होता है इक्कीस रुपये पैंतीस पैसे, हाई लगाता है इक्कीस रुपये पचास पैसे और लो लगाता है बीस रुपये साठ पैसे। अड़तालीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप था, वो भी छप्पन हज़ार करोड़ पर आ गया, ठीक है। इसने बावन बिक का लगाया था हाई चौबीस रुपये पचहत्तर पैसे का। अब जिसने दोस्तों इस तेज़ी में ख़रीदा है वो बेचारे अब रो रहे होंगे, ठीक है। एक महीने की अगर मैं बात करता हूँ, एक महीने में आप देख सकते हैं यहाँ से बहुत खतरनाक तेज़ी। तो इस तेज़ी में मतलब जितने भी जन चढ़े हैं, ठीक है, खास करके बीस रुपये के ऊपर जिन्होंने ख़रीदारी की है, वो एकदम दोस्तों पूरी तरीके से पागल हो चुके होंगे। खैर वो तो हमने आप लोगों को पहले भी बताया है कि YES BANK अभी उतनी कॉन्फिडेंस फील्ड नहीं हुई है, ना ही YES BANK के अंदर उतनी ताकत आई है कि वो दोस्तों इतनी ऊपर अपने आप से जा सके।
ये जो भी न्यूज़ के कारण दोस्तों ऊपर गई थी, ये न्यूज़ पुरानी थी, ठीक है। बस उन न्यूज़ पे या जो काम चल रहा था उस काम का पूरा कंफर्मेशन हो गया था और कुछ पेमेंट इसको मिलने लगे थे, जिसके कारण ये ऊपर भागा और फिर से अब वही अपनी पुरानी स्थिति में आने लगा है। अब ऐसे ही कुछ अपडेट भी आ रहा है, वो भी देखते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, हिंदुस्तान की साइट के ऊपर मैं आप लोगों को लाया हूँ और ये अपडेट जैसे कि आप देखेंगे तो इस खबर के बाहर आते ही YES BANK के शेयर ने लगाई लंबी छलांग, नौ दिन में चौबीस परसेंट की उछाल लगाई थी। एक्सपर्ट बोले और चढ़ेगा भाव। अभी एक्सपर्टों का बोलना है कि और चढ़ेगा। अभी अपडेट तो बेसिकली कल मॉर्निंग का है, ठीक है। YES BANK के शेयर सप्ताह के पहले कारोबार दिन में सुबह नौ पैंतीस पर की तेजी के साथ दोस्तों इक्कीस रुपये पचहत्तर पैसे पर ट्रेड कर रहे थे। इससे पहले आज सुबह कंपनी के शेयर एनएससी पर चार परसेंट चढ़ गया था, इतना प्राइस था, ठीक है। कंपनी के शेयर शेयर की वजह एक मतलब जो तेजी आई है उसकी एक वजह मानी जा रही है कि शनिवार को स्टॉक एक्सचेंज को दी गई जानकारी में अड़तालीस हज़ार करोड़ रुपए में अपने फंसे हुए कर्ज को, कर्ज पुनर्गठन, मतलब दोस्तों ये जो बेड लोन है अड़तालीस हज़ार करोड़ का, ये सभी को पता है कि जेसी फ्लावर को बारह हज़ार करोड़ रुपए में दिया जा रहा है। और ये दोस्तों सबको दिख रहा है कि यार ये अड़तालीस करोड़ के बदले YES BANK को बारह हज़ार करोड़ रुपए मिल रहे हैं और वहाँ पर दस परसेंट का हिस्सा बिक रहा है तो वहाँ से भी अच्छा खासा पैसा मिल रहा है, तो YES BANK के अंदर दोस्तों बहुत पैसा आ जाएगा। तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा जो दस परसेंट का हिस्सा बिक रहा है वहाँ से इक्यावन सौ करोड़ रुपये आ रहे हैं खाली, ठीक है। बाकी का बचा हुआ पैसा वारंट के जरिए आएगा। यहाँ पर मात्र बारह सौ करोड़ रुपए मिलेंगे, ठीक है, दस परसेंट यहाँ का दस परसेंट मिलेगा, बाकी सब दोस्तों लफड़ेबाजी में ही पैसा आएगा। और वो जब तक ये अड़तालीस हज़ार करोड़ की वसूली नहीं होगी ना, जब तक दोस्तों जेसी फ्लावर भी इनको पैसा नहीं देगा। जैसे जैसे वसूली होती जाएगी वैसे वैसे कुछ इंस्टॉलमेंट में पैसा देगा जेसी फ्लावर, ठीक है। और जो मैनेजमेंट इस अड़तालीस हज़ार करोड़ को वसूलने का काम करेगा जेसी फ्लावर को, उसको सालाना तौर पे एक सौ अस्सी करोड़ रुपए के हिसाब से YES BANK सैलरी देगा, ठीक है। नहीं तो YES BANK के सामने दोस्तों एक और बड़ा सा फर्म था, उसने आठ हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए बोला था कि अड़तालीस हज़ार करोड़ के बदले आप हमसे आठ हज़ार तीन सौ करोड़ नगद ले लीजिए, कैश में, कैश में ले लीजिए, ठीक है। लेकिन YES BANK ने उस चीज़ को नकार दिया और इस फालतू की चीज़ के पीछे आ गए। यहाँ पर जो बारह हज़ार करोड़ रुपए मिलेंगे वो इतनी आसानी से YES BANK को नहीं मिलेंगे, ठीक है। उसके साथ ही आप यहाँ पर देख सकते हैं, बताया गया कि सात दिन में इतना इतना भागा है, बावन भी कहाई लगाया है, चौबीस परसेंट भागा है और शेयर होल्डर को फंसा दिया गया है। उसके साथ ही जी जीसीएल सिक्योरिटी के सीईओ अरविंद सिंघल कहते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, YES BANK के शेयर में हाल के दौरान में काफ़ी तेज़ी देखने को मिली, ठीक है। निवेशक तैंतीस रुपये के मिड टर्म टारगेट को ध्यान में रखकर 19 से 18 रुपए की रेंज में खरीदारी कर सकते हैं। मतलब इनका बोलना यह है कि स्टॉक अभी यहाँ से और गिरेगा, उन्नीस रुपये से अठारह रुपये के बीच में आएगा, आप यहाँ पर खरीदारी करेगा, फिर आपको तैंतीस रुपये का टारगेट मिलेगा मिड टर्म में, देखिए मतलब एक छोटे टाइम फ्रेम में। इस और इसका लॉन्ग टर्म का जो टारगेट है वो चौवालीस रुपये का है। अब आप देख सकते हैं ये दोस्तों और यहाँ पर फंसाने का काम करें। अभी YES BANK की कंडीशन उतनी अच्छी नहीं हुई है जो आपको एक अच्छा रिटर्न दे सके। हमने आप लोगों को पहले भी बताया है कि YES BANK में बस वही घिसी पिटी न्यूज़ सामने आ रही है, कल का ही अपडेट है ये तो, ठीक है। यहाँ पर भी वही न्यूज़ का दोस्तों क्या किया गया है, अपडेट दिया गया है कि अड़तालीस हज़ार करोड़ रुपए का जो बेड लोन है वो अब YES BANK का क्लियर होने वाला है, ठीक है। उसके बदले इतना इतना पैसा YES BANK को मिलने वाला है और बहुत सारी चीज़ें दोस्तों यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। यहाँ पर नई कोई चीज़ नहीं है। जो ग्लोबली ब्रोकरेज हाउस है ना, ठीक है, उनका बोलना ये है कि YES BANK के अंदर दोस्तों कोई ऐसी नई चीज़ नहीं देखने को मिल रही है जो YES BANK को ऊपर लेके जाए। हाँ, नई चीज़ कब आएगी? क्यू थ्री के नंबर में। क्यू थ्री के नंबर में देखने को मिलेगा कितना रेवेन्यू हुआ, मतलब कितना सेल्स हुआ, ठीक है, उससे खर्चा कितना हुआ, उससे नेट प्रॉफिट कितना निकला, फिर इसका एनपीए जो पूरा क्लियर कर दिया है, ठीक है, अब नया एनपीए कितना आया, ग्रॉस एनपीए कितना आया, ठीक है, प्रोविज़न कितना आया, ये हमें क्यू थ्री में देखने को मिलेगा, ठीक है। और क्यू थ्री खत्म होने के बाद ही, ठीक है, फिर जनवरी, फरवरी, मार्च, मार्च क्यू में दोस्तों YES BANK को एक बहुत बड़ी मार पड़ेगी अगर इसको आरबीआई हरी झंडी दे देती है तो। क्या 2023 में, सॉरी 2020 में YES BANK डूबने की कगार पे था, ठीक है, YES BANK डूबने की कगार पे था और इसमें जितनी भी प्राइवेट बैंकों ने पैसा डाला था इसको बचाने के लिए आरबीआई के कहने पर, ठीक है, उनका लॉकिंग पीरियड खत्म होने वाला है, क्योंकि उन्होंने जैसा पैसा डाला आरबीआई ने लॉक लगा दिया। आरबीआई ने बोला कि आप आपकी जो हिस्सेदारी है, ठीक है, वो तीन साल के बाद ही बेच सकते हो, ठीक है। तो मार्च 2023 में ये तीन साल पूरे कंप्लीट होने वाले हैं। फिर आरबीआई चेक करेगी कि YES BANK की जो कंडीशन है ठीक है या नहीं। अगर ठीक है तो आरबीआई बोलेगी उन बैंकों को कि अब आपका लॉकिंग पीरियड खत्म होने वाला है, अब आप वहाँ से पैसा निकाल लीजिए। तो YES BANK में से फिर धड़ल्ले से पैसा निकलेगा, ठीक, और जो कंडीशन है YES BANK की एक बार फिर से हमें ख़राब होते देखने को मिलेगी। तो दोस्तों मैं बोल रहा हूँ अभी चलो ठीक है दिसंबर को छोड़ दीजिए, दिसंबर को छोड़ दीजिए, आने वाले जो चार महीने हैं, जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल, ये चार महीने में या तो YES BANK पचास रुपये के ऊपर भाग जाएगा, ठीक है, या पंद्रह रुपये के नीचे डबल से आ जाएगा। इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, क्योंकि पंद्रह सोलह रुपये से भागना चालू किया था, तो इस चार महीने के अंदर अंदर, ठीक है, ये वीडियो को है ना आप सेव भी कर लीजिएगा, यूट्यूब पे देख रहे हो तो वहीं पर सेव कर लीजिएगा, ये आपको आगे हेल्प काफ़ी करेगा। मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, आने वाले चार महीने में या तो पचास रुपये के ऊपर भी भाग सकता है YES BANK, या आने वाले चार महीने में ये पंद्रह रुपये के नीचे भी आ सकता है, ठीक है। कोई भी एक्सपर्ट अगर इसमें बाय करने का रिकमेंड कर रहा है, ठीक है, बिल्कुल भी उसकी मत सुनिए। जब तक YES BANK की जो कंडीशन है पूरी नहीं सुधर जाती, ठीक है, जब तक एक अच्छा पैसा ये नहीं कमाने लगती, जब तक YES BANK के अंदर आप लोगों को निवेश नहीं करना है, और ख़ास करके रिटेल इन्वेस्टर को, ठीक है, इस चीज़ का थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। खैर बाकी तो आप लोगों के ऊपर है, मेरा काम है एक पॉजिटिव अपडेट देना, आपका इन्वेस्टमेंट बचाना, जो मैंने आप लोगों को अपडेट कर दिया है। अब इस वीडियो को आप फटाफट से लाइक कर दीजिए, बाकी कोई चीज़ है नहीं दिखाने वाली YES BANK के अंदर, और चैनल को भी फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए। तो thank you दोस्तों।